नमस्कार साथियों, स्वागत करते हैं आप सभी का हमारा YouTube channel NISHCHAY ACADEMY पर। आज के इस वीडियो में 15 अप्रैल का जितना भी महत्वपूर्ण हमारा मध्य प्रदेश का Current Affairs बन सकता है उसको यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो में जो है आप लास्ट तक बने रहिएगा, क्योंकि इस वीडियो में करंट के साथ साथ उस क्वेश्चन से जुड़ी हुई जितनी भी महत्वपूर्ण स्टैटिक जानकारी बन सकती है वह आपको जो है इस वीडियो के माध्यम से बताई जाएगी। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। और सबसे पहले यहाँ पर आपको बता देते हैं कि आज के इस वीडियो का जो हमारा सेशन रहने वाला है, जो कंटेंट रहेगा, किस प्रकार से रहेगा। तो सबसे पहले आज का जो मध्य प्रदेश का Current Affairs हमारा है उसको यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद कल का यानी कि पिछले वीडियो का जो मध्य प्रदेश का Current Affairs है उसको यहाँ पर हमारे द्वारा डिस्कस किया जाएगा। उसके बाद 2021 का जो मध्य प्रदेश का Current Affairs है उसके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे जो कि आने वाली एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होंगे। उसके बाद जिला दर्शन के अंतर्गत मध्य प्रदेश का एक जिला हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे और आज का जो जिला जिसके बारे में हम संपूर्ण जानकारी डिस्कस करने वाले हैं वह होगा हमारा खरगोन जिला। और सबसे लास्ट में कल जो आपसे क्वेश्चन पूछा था उसका आंसर यहाँ पर बताएँगे, साथ ही एक नया क्वेश्चन आप सभी से यहाँ पर पूछा जाएगा जिसका जवाब आप सभी को हमें कमेंट करके बताना होगा। तो साथियों इस प्रकार से जो है हमारा आज का पूरा के पूरा सेशन रहने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की और सबसे पहले आज का मध्य प्रदेश का Current Affairs यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा यहाँ पर निकल कर आता है आज के मध्य प्रदेश के Current Affairs से। क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश के किस जिले की जिला पंचायत को 24 अप्रैल को जम्मू कश्मीर के सांबा जिले की ग्राम पंचायत पाली में राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस पर आयोजित कार्यक्रम में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी सम्मानित करेंगे। तो देखिए मध्य प्रदेश के एक जिले की ग्राम पंचायत है उसको 24 अप्रैल को जम्मू कश्मीर का एक जिला है जिसका नाम है सांबा जिला, वहां पर एक ग्राम है जिसका नाम है पाली और वहां पर राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस के अवसर पर यानी कि 24 अप्रैल को आयोजित कार्यक्रम में इस जिला पंचायत को आपका सम्मानित किया जाएगा। तो कौन सी जिला पंचायत होगी? चार ऑप्शन यहाँ पर हम देख लेते हैं। चार ऑप्शन है भोपाल, इंदौर, रतलाम या रायसेन। तो राइट आंसर आपका निकल कर आता है ऑप्शन है मध्य प्रदेश के भोपाल जिले, भोपाल जिले की जो जिला पंचायत है उसको 24 अप्रैल को जम्मू कश्मीर के सांबा जिले की ग्राम पंचायत पाली में आपका सम्मानित किया जाएगा। और किसके द्वारा अवार्ड दिया जाएगा? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा यह अवार्ड जो है आपका दिया जाएगा। तो चलिए देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। ग्राम पंचायत भोपाल जिला पंचायत को 24 अप्रैल को जम्मू कश्मीर के सांबा जिले की ग्राम पंचायत पाली में राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस पर आयोजित कार्यक्रम में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी सम्मानित करेंगे। पुरस्कार के रूप में 50 लाख रुपए और प्रशस्ति पत्र जो है आपका भोपाल जिला पंचायत को प्रदान किया जाएगा। भोपाल जिला पंचायत ने पिछले दो सालों में कई अच्छे काम किए हैं। सभी ग्राम पंचायत स्वच्छ घोषित हो चुकी है, यानी कि जो आपकी भोपाल भोपाल जिला पंचायत है उसके अंतर्गत जितनी भी पंचायत आती है, ग्राम पंचायत है, सभी जो है आपकी स्वच्छ घोषित हो चुकी है। ग्रामीण क्षेत्रों में 100% वैक्सीनेशन हुआ है और नल जल योजनाओं को संधारण महिलाओं समूह द्वारा आपका किया जा रहा है। महिला स्वयं सहायता समूह के कार्यों में भी यह जो है आपका सबसे आगे है। साथ ही दे दे दीदी कैफे ने पूरे देश में धूम मचाई है। माँ की बगिया की अवधारणा से भी नवाचार को बढ़ावा मिला है। तो इस प्रकार के सभी नवाचार के लिए और इस प्रकार की जो स्वच्छता है, हंड्रेड परसेंट वैक्सीनेशन है, इन सभी कार्यों के लिए जो हमारी भोपाल जिले की जो जिला पंचायत है उसको चौबीस अप्रैल को जम्मू कश्मीर के सांबा जिले के पालीग्राम में सम्मानित किया जाएगा। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आने वाली एग्जाम में आपको देखने को जरूर मिलेगा। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि मध्य प्रदेश के किस नगर निगम को अर्थ अर्थ डे डॉट ऑर्गेनाइजेशन द्वारा day network star municipal leadership award शत प्रतिशत घरों से कचरा कलेक्शन के लिए नगर निगम को जो है मध्य प्रदेश के किस नगर निगम को यह अवार्ड आपका प्रदान किया गया है। तो देखिए यहाँ पर एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है अर्थ डे ऑर्गेनाइजेशन है। इसने जो है day Earth Day network star municipal leadership award जो है आपका प्रदान किया है। और क्यों प्रदान किया है? क्योंकि शत प्रतिशत घरों से कचरा का कलेक्शन के लिए जो है यह अवार्ड आपका प्रदान किया गया है। तो यहाँ पर क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश के किस नगर निगम को यह अवार्ड यानी कि Earth Day network star star municipal leadership award जो है आपका दिया गया। चार ऑप्शन यहाँ पर आपके सामने है, भोपाल नगर निगम, इंदौर नगर निगम, रतलाम नगर निगम या फिर रायसेन नगर निगम। तो राइट आंसर आपका यहाँ पर बनता है ऑप्शन है मध्य प्रदेश के भोपाल नगर निगम को यह अवार्ड जो है आपका यहाँ पर दिया गया है। तो चलिए देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। भोपाल नगर निगम को अर्थ डे डॉट ऑर्गेनाइजेशन द्वारा Earth Day network star municipal leadership award शत प्रतिशत घरों से कचरा कलेक्शन के लिए नगर निगम को यह अवार्ड आपका प्रदान किया गया है। पर्यावरण संरक्षण और संवर्धन के क्षेत्र में कार्य करने वाली संस्था अर्थ डे नेटवर्क इंडिया ने भोपाल नगर निगम को Earth Day network star municipal leadership award के लिए आपका चुना है। भोपाल नगर निगम को यह अवार्ड डोर टू डोर कचरा कलेक्शन में प्रशंसनीय कार्य के लिए दिया गया है। डोर टू डोर कलेक्शन के माध्यम से शत प्रतिशत घरों से कचरा कलेक्शन किया जा किया जाकर शहर को स्वच्छ बनाने और पर्यावरण संरक्षण के लिए अभूतपूर्व कार्य आपका किया जा रहा है। तो देखिए ये जो क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है इसी में आपका आंसर छुपा हुआ है। इससे तीन चीजें हमें यहाँ पर याद रखनी है। पहली बात है, <clears throat> पहला क्वेश्चन यहाँ पर बनेगा कि Earth Day network star municipal leadership award किसे दिया गया? भोपाल को जो है आपका दिया गया। किस संस्था ने दिया? तो अर्थ डे डॉट ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा दिया गया। क्यों दिया गया? क्योंकि इसने शत प्रतिशत घरों से जो है आपका कचरा कलेक्शन किया था। तीन बातें याद रखनी है, किसको दिया है, किसने दिया है और क्यों दिया है। किसने किसने दिया है, क्यों दिया है और किस लिए जो है आपका यहाँ पर दिया है। तो तीन बातें जो है हमें यहाँ पर याद रखनी है। चलिए बात आई है भोपाल की, तो इससे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी आप देख लीजिए। अगर आपसे पूछा जाए कि देश का पहला देश का पहला एक कचरा क्लिनिक आपका कहां पर जो है खोला गया है, तो मध्य प्रदेश के भोपाल में इसको जो है आपका खोला गया है। अगला क्वेश्चन बनेगा कि भोपाल के हबीबगंज रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है, तो इसका नाम बदलकर आपका रानी कमलापति रानी कमलापति रेलवे स्टेशन जो है आपका कर दिया गया है। तो भोपाल के हबीबगंज रेलवे स्टेशन को अब रानी कमलापति रेलवे स्टेशन के नाम पर जाना जाता है और यह ट्रिपल पी मॉडल पर जो है आपका आधारित है, यानी कि पब्लिक पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप जो मॉडल है उस पर जो है यह आपका यहाँ पर आधारित है। तो यहाँ से भी जो है आपका क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिल सकता है। अगला क्वेश्चन बनेगा कि नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल यानी कि एनजीटी राष्ट्रीय हरित कोर की जो खंडपीठ है मध्य प्रदेश के किस शहर में स्थित है? तो यह मध्य प्रदेश के भोपाल शहर में जो है आपके स्थित है। अगला क्वेश्चन बनेगा भारतीय वन प्रबंधन संस्थान Indian Institute of Forest Management आपका कहाँ पर स्थित है? भोपाल में स्थित है। और स्थापना आपकी कब होती है? 1984 में। 1984 में इसकी आपकी स्थापना की जाती है। अगला क्वेश्चन बनेगा झीलों की नगरी के नाम से किसे जाना जाता है? तो राइट आंसर आपका बनता है भोपाल जिले को झीलों की नगरी के नाम से आपका जाना जाता है। अगला क्वेश्चन बनेगा सरोजिनी नायडू कॉलेज जो है आपका कहाँ पर स्थित है? तो मध्य प्रदेश के भोपाल में जो है यह आपका स्थित है। चलिए कुछ अगले अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि मध्य प्रदेश के किस शहर के स्मार्ट मीटर प्रोजेक्ट को स्कॉच सिल्वर अवार्ड आपका दिया गया है। चार ऑप्शन यहाँ पर आपके सामने निकल कर आते हैं, भोपाल, इंदौर, रतलाम या रायसेन। तो राइट आंसर आपका बनता है ऑप्शन बी, मध्य प्रदेश के इंदौर शहर का जो स्मार्ट मीटर प्रोजेक्ट है उसको स्कॉच सिल्वर अवार्ड जो है आपका दिया गया है। तो चलिए देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। पश्चिमी मध्य प्रदेश पश्चिम क्षेत्र की बिजली वितरण कंपनी द्वारा बिजली उपभोक्ताओं के लिए आधुनिक रेडियो फ्रीक्वेंसी स्मार्ट मीटर का उपयोग किया गया है। इंदौर क्षेत्र में देश में सबसे पहले इन मीटरों का यानी कि ये जो फ्रीक्वेंसी वाले आपके मीटर है इनका जो है आपका उपयोग किया गया है। कंपनी को इस नवाचार के लिए यानी कि इन्होंने जो ये आधुनिक रेडियो फ्रीक्वेंसी वाले स्मार्ट मीटर लगाए हैं इस नवाचार के लिए जो है इनको यह अवार्ड आपका दिया गया। इसको सिल्वर अवार्ड जो है इनको दिया गया। पश्चिमी क्षेत्र बिजली वितरण कंपनी ने श्रेष्ठ सेवाओं योजनाओं के कार्यों की स्कॉच टीम के साथ सर्वोत्तम प्रस्तुति, वोटिंग और अन्य मापदंडों को पूरा करते हुए सिल्वर अवार्ड हासिल किया है। और महू की बात करें तो शत प्रतिशत स्मार्ट मीटर वाला मध्य प्रदेश का पहला शहर है। तो देखिए अगर आपसे पूछा जाए कि पहली बार ये जो आपके आधुनिक रेडियो फ्रिक्वेंसी वाले स्मार्ट मीटर है मध्य प्रदेश के किस शहर में लगाए गए? इंदौर शहर में लगाए गए। अगला क्वेश्चन बनेगा कि शत प्रतिशत स्मार्ट मीटर लगाने वाला मध्य प्रदेश का पहला शहर कौन सा है? तो वह आपका महू है। तो यह जो है हमें यहाँ पर याद रखना है। चलिए अब जो है कल के मध्य प्रदेश के Current Affairs का यहाँ पर एक बार हम क्विक रिवीजन कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह जी चौहान ने मध्य प्रदेश के किस जिले से राज्य स्तरीय जलाभिषेक अभियान का जो है आपका शुभारंभ किया है? चार ऑप्शन है, भोपाल, इंदौर, रतलाम या रायसेन। तो राइट आंसर आपका बनता है मध्य प्रदेश के रायसेन जिले से। मध्य प्रदेश के रायसेन जिले से राज्य स्तरीय जलाभिषेक जो अभियान है उसकी शुरुआत जो है आपके यहाँ पर की गई थी।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में प्रमुख सचिव, हाल ही में प्रमुख सचिव जनजाति कार्य विभाग पल्लवी जैन गोविल द्वारा मध्य प्रदेश के किस राष्ट्रीय उद्यान में प्रस्तावित बेगा कल्चरल हब की सैद्धांतिक स्वीकृति आपकी प्रदान की गई है? चार ऑप्शन है, कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान, सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान या उपरोक्त सभी। तो राइट आंसर आपका बनता है कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान को जो है यहाँ पर जो है हाल ही में बेगा कल्चरल हब की जो सैद्धांतिक स्वीकृति है वह आपके यहाँ पर प्रदान की गई है। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कुशाभाऊ ठाकरे सभागार में interactive forum on Indian economy द्वारा चैंपियंस ऑफ चेंज कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। तो क्वेश्चन है कि ये जो कुशाभाऊ ठाकरे अभी सभागार है आपका कहाँ पर स्थित है? तो यह मध्य प्रदेश के भोपाल में आपका स्थित है। ऑप्शन है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। चलिए 2021 के मध्य प्रदेश के Current Affairs के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन यहाँ पर आपका बनेगा कि मध्य प्रदेश राज्य हॉकी अकादमी की खिलाड़ी वंदना कटारिया को कौन से पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो इन्हें पद्मश्री पुरस्कार से आपका सम्मानित किया गया। अगला क्वेश्चन बनेगा कि टीकमगढ़ जिले की शिवपुरी ग्राम पंचायत का नाम परिवर्तित करके क्या कर दिया गया? तो कुंडेश्वर धाम के नाम से जो है आपका इसको जाना जाएगा। अगला क्वेश्चन बनेगा कि देश का सबसे लंबा रेलवे फ्लाईओवर आपका कहाँ बनाया जा रहा? तो मध्य प्रदेश के कटनी जिले में बन रहा है। अगला क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश शासन द्वारा वर्ष 2022 से मध्य प्रदेश रत्न, मध्य प्रदेश गौरव और मध्य प्रदेश श्री पुरस्कार जो है आपके शुरू किए जाएंगे। साथ ही मुद्रा योजना के क्रियान्वयन में हमारा जो मध्य प्रदेश है पूरे देश भर में नौवें स्थान पर है। तो यह कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है जो कि आपको यहाँ पर याद रखना है। चलिए जिला दर्शन सीरीज के अंतर्गत आज का जो जिला हम डिस्कस करने वाले हैं वह है हमारा खरगोन जिला। यहाँ पर रेड कलर वाला जो मैप में है आप देख सकते हैं, यह जो है हमारा खरगोन जिला है। चलिए सबसे पहले यहाँ पर खरगोन जिले से जुड़ी जानकारी देख लेते हैं कि किन किन जिलों के साथ ये अपनी सीमा यहाँ पर साझा करता है। तो देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं यह जो है आपका खरगोन जिला है। इसके बात करें तो खंडवा, बुरहानपुर, देवास, इंदौर, धार और बड़वानी के साथ जो है यह अपनी सीमा यहाँ पर साझा करता है। साथ ही महाराष्ट्र राज्य के भी साथ अपनी सीमा साझा करता है। तो चलिए खरगोन जिले से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ यहाँ पर हम देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन बनेगा कि खरगोन जिला किस संभाग के अंतर्गत आता है? तो यह आपका इंदौर संभाग के अंतर्गत आता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आपका खरगोन जिले से निकल कर आता है कि अनुपदेश के नाम से किसे जाना जाता है? तो खंडवा और खरगोन और खंडवा जिले को पूर्व में यानी कि प्राचीन समय में संयुक्त रूप से आपका अनुपदेश के नाम से इसको जो है आपका जाना जाता था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर बनेगा कि 25 मई 1998 को खरगोन जिले से अलग करके कौन सा जिला आपका बनाया जाता है? तो बड़वानी जिले का गठन आपका किया जाता है। या इस प्रकार से क्वेश्चन आएगा कि जो बड़वानी जिला है किस जिले से अलग होकर बनाया जाता है, तो उसको खरगोन जिले से अलग करके बनाया जाता है। और कब बनता है? तो 25 मई 1998 को जो है आपका बनता है। तो देखिए इन दोनों को आप अच्छे से याद रखिएगा। अगर आपसे पूछा जाए कि खरगोन से अलग होकर कौन सा जिला बनता है तो आपका बड़वानी जिला बनता है। वहीं अगर आपसे पूछा जाए कि खंडवा से अलग होकर कौन सा जिला बनता है तो वो आपका बुरहानपुर जिला बनता है। इन दोनों में जो है कंफ्यूजन रहता है, तो कंफ्यूजन जो है आप यहाँ पर अपना क्लियर कर लीजिएगा। अगर पूछा जाए खरगोन से कौन सा जिला बनता है, बड़वानी बनता है। कब बनता है? 25 मई 1998 को बनता है। खंडवा जिले से अलग होकर कौन सा बनता है? बुरहानपुर बनता है। कब बनता है? 15 अगस्त 2003 को जो है आपका यहाँ पर बनता है। चलिए कुछ और फैक्ट यहाँ पर हम खरगोन जिले से जुड़े हुए देख लेते हैं जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन बनेगा कि जो राज्य का कपास अनुसंधान केंद्र है आपका कहाँ पर स्थित है? खरगोन जिले में स्थित है। साथ ही खरगोन और खंडवा जिले को जो है अधिक कपास उत्पादन के कारण सुनहरे जिले के नाम से भी जो है इनको जाना जाता है। अगला क्वेश्चन बनेगा कि नवग्रह मेले का आयोजन मध्य प्रदेश के किस जिले में होता है? तो इसका आयोजन जो है मध्य प्रदेश के खरगोन जिले में आपका किया जाता है। अगला क्वेश्चन बनेगा कि निमरानी प्रमुख औद्योगिक क्षेत्र है यह आपका मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो यह मध्य प्रदेश के खरगोन जिले में आपका स्थित है। अगला क्वेश्चन बनेगा कि खरगोन जिले में मध्य प्रदेश में सर्वाधिक हाइड्रल जल पंप जो है आपके स्थित है। तो यहाँ से भी क्वेश्चन हमारे लिए बन सकता है। अगला क्वेश्चन बनेगा कि खरगोन जिले के ऊन में पावागरी प्रसिद्ध जैन तीर्थ स्थल भी आपका स्थित है। तो सीधा सीधा क्वेश्चन आएगा, पावागरी प्रसिद्ध जैन तीर्थ स्थल कहाँ पर स्थित है? तो मध्य प्रदेश के खरगोन जिले में आपका स्थित है। अगला क्वेश्चन बनेगा कि मध्य प्रदेश का पहला फूड पार्क कब और कहाँ स्थापित किया गया? तो वर्ष 2016 में आपका स्थापित होता है। और कहाँ पर स्थापित होता है? तो मध्य प्रदेश के खरगोन जिले में इसको स्थापित किया जाता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर बनेगा कि खरगोन जिले के रावरखेड़ी नामक स्थान पर नर्मदा नदी के किनारे मराठा पेशवा बाजीराव प्रथम का समाधि स्थल भी आपका जो है स्थित है तथा यहीं पर मस्तानी की जो है आपकी छतरी भी स्थित है। खरगोन जिले के पिपला खुर्द में संत सिंगाजी का जो मेला है उसका भी आयोजन आपका किया जाता है। तो सीधा सीधा क्वेश्चन आएगा कहां पर आयोजित होता है? तो यह आपका खरगोन जिले में आयोजित होता है। खरगोन जिले की बड़वा तहसील में केंद्रीय औद्योगिकी औद्योगिक सुरक्षा बल यानी कि सीआईएसएफ का प्रशिक्षण केंद्र भी आपका स्थित है। तो सीधा सीधा क्वेश्चन आएगा सीआईएसएफ यानी कि केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल का जो प्रशिक्षण केंद्र है आपका कहां पर स्थित है? तो यह जो है मध्य प्रदेश के खरगोन जिले में आपका स्थित है। अगला क्वेश्चन बनेगा कि लाल मिर्च की देश की दूसरी सबसे बड़ी बेड़िया मंडी जो है आपके कहाँ पर स्थित है? तो यह मध्य प्रदेश के खरगोन जिले के बड़वा में है जो है आपके स्थित है। अगला क्वेश्चन बनेगा कि खरगोन जिले के नर्मदा के नदी के तट पर बसे बड़वा और सनावद को जुड़वा शहर के नाम से भी आपका जाना जाता है। तो सीधा सीधा क्वेश्चन आएगा कि मध्य प्रदेश की नर्मदा नदी के किनारे बसे किन दो शहरों को जुड़वा शहर के नाम से आपका जाना जाता है? तो राइट आंसर बनेगा बड़वा और सनावद को जो है आपका जाना जाता है। साथ ही देखिए देवी अहिल्याबाई होलकर ने महेश्वर को जो है अपनी दूसरी राजधानी बनाया था। महेश्वर कहाँ आता है? खरगोन जिले के अंतर्गत आता है। महेश्वर स्थित घाट नर्मदा नदी पर बना मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा घाट है। तो यहाँ से भी क्वेश्चन आएगा कि मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा घाट कौन सा है? महेश्वर घाट है। कहाँ पर बना है? तो नर्मदा नदी पर जो है आपका बना हुआ है। महेश्वर में देवी अहिल्याबाई संग्रहालय भी आपका स्थित है, जिसे उन्नीस सौ चौहत्तर में बनाया गया तथा 1998 में नए भवन में इसको आपका स्थापित किया गया है। महेश्वरी साड़ियाँ जो है आपके हाथ से बनाई जाती है और महेश्वरी साड़ियों को आपका जो है जीआई टैग भी आपका प्राप्त हुआ है और मध्य प्रदेश में जीआई टैग प्राप्त करने वाला यह जो है आपका पांचवा यहाँ पर उत्पाद है। अगला कुछ फैक्टर देख लेते हैं कि महेश्वर में नर्मदा नदी पर सहस्त्रधारा जलप्रपात स्थित है। यहाँ पर नर्मदा कई धाराओं में बट जाती है, इसलिए इसे सहस्त्रधारा जलप्रपात भी आपका कहा जाता है। तो सीधा सीधा क्वेश्चन आएगा कि सहस्त्रधारा जलप्रपात कहाँ पर स्थित है? आपका महेश्वर में स्थित है। महेश्वर किस जिले के अंतर्गत आता है? खरगोन जिले के अंतर्गत आता है। और सहस्त्रधारा जो जलप्रपात है किस नदी पर बना हुआ है? तो आपका नर्मदा नदी पर बना हुआ है। अगला क्वेश्चन बनेगा कि मंडलेश्वर में महेश्वर बांध आपका स्थित है और इसकी कुल उत्पादन क्षमता आपकी 400 मेगावाट है। साथ ही खरगोन जिले का नवदा टोली जो है ताम्रपाषाणकालीन स्थल है और इस स्थल का उत्खनन हंसमुख धीरजलाल सांकलिया ने उन्नीस सौ बावन तिरपन और उन्नीस सौ सत्तावन उनसाठ में जो है आपका किया था। देखिए एच डी एच डी सांकलिया का जो है नाम आपने सुना होगा, उन्हीं के द्वारा जो है इसका उत्खनन यहाँ पर आपका किया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन जो है हम यहाँ पर देखते हैं। अगला हमारा फैक्टर बनेगा कि खरगोन जिले की कसरावद तहसील में वी आर करविंदर द्वारा उन्नीस सौ छत्तीस उनचालीस में इतवंडी टीले का उत्खनन उत्खनन कर ग्यारह बौद्ध स्तूपों को का को, के अवशेष भी जो है आपके यहाँ पर प्राप्त किए गए थे। चलिए कल जो आपसे क्वेश्चन पूछा गया था उसका आंसर यहाँ पर बता देते हैं कि वीरों का कैसा वो बसंत है किसकी रचना है। चार ऑप्शन थे सुभद्रा कुमारी चौहान, पंडित माखनलाल चतुर्वेदी, मैथिली शरण गुप्त या सुमित्रा नंदन पंत। तो राइट आंसर आपका बनता है सुभद्रा कुमारी चौहान की जो है वीरों का कैसा वो बसंत यह रचना जो है सुभद्रा कुमारी चौहान की है। चलिए अगला क्वेश्चन आप सभी को यहाँ पर कमेंट करके बताना है कि खरगोन जिले में कौन सा अनुसंधान केंद्र स्थित है। चार ऑप्शन है मक्का अनुसंधान केंद्र, गेहूं अनुसंधान केंद्र, कपास अनुसंधान केंद्र या फिर सोयाबीन अनुसंधान केंद्र। तो इसका जो भी राइट आंसर हो, जो भी सही जवाब हो, आपको हमें जो है यहाँ पर कमेंट करके बताना है। तो साथियों, यह था हमारे आज के मध्य प्रदेश के Current Affairs का सेशन। सेशन कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल पर अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करके रखिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो आप तक इसकी नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you very much.